तो है guys स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर और आज के इस वीडियो में मैं आपको hashtag लगाने का साही तरीका बताऊंगा कि आप अपने वीडियो में hashtag साही तरीके से youдж करहें ताकि आपका वीडियो सर्च लिस्ट में जा सके और YouTube आपके वीडियो को ज़्याद से ज़्याद लोगों तक इंप्रेशन भेज सके तो इसके लिए आपको चलना होगा YouTube पर और YouTube पर जैसे मेरे यहाँ पर कुछ वीडियो अपलोड है मैं आपको इसे प्ले करके दिखाता हूँ मैं किस तरीके से हैस्टेग यूज करता हूँ आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ मुझे टाइटिल की उपर कुछ हैस्टेग सो हो रहे हैं यह हैस्टेग कैसे सो होते हैं तो आप अपनी वीडियो में कैसे यह यूज कर सकते हैं तो इसके लिए आपको three line दिख रही हैं इन three line पर click करेंगे यहाँ पर आपको option मिलता है edit का तो edit पर click करेंगे फिर यहाँ आपका edit वाला option open हो जाएगा फिर आपको यहाँ उपर देख सकते है title है title के बाद आपको description सो हो रहा है तो description पर जाएंगे हम तो description में ही hashtag का use किया जाता है आप title पर use ना करें description में ही hashtag का use किया जाता है तभी वो title के उपर सो होता है जैसे कि मैंने यहाँ पर देखिए कुछ hashtag लगाए रखे हैं है ना सबसे पहले आप अपने चैनल का नाम लिखिए जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुगा है और घंसियाम टेक्निकल फोर हैस्टेग ऐसा होता है कि उसमें कोई भी स्पेस नहीं दिया जाता है ध्यान देना हैस्टेग में कभी स्पेस नहीं दिया जाता है मेरा वीडियो जो है आउट्रो से समंधित है आउट्रो है आउट्रो के बारे में मैंने बताया है कि आउट्रो कैसे बनाएं तो सबसे पहले मैं अपने चल का नाम लीकूँंगा फिर outro, फिर professional outro, फिर how to make professional outro YouTube channel, फिर outro कैसे बनाएं तो इस तरीके से कम से कम आप 8 से 10 hashtag यूज कर सकते हैं अपने वीडियो में दस बहुत हो जाते हैं, दस से ज़्यादा आपको यूज नहीं करना है, इससे कोई benefit नहीं है, दस बहुत हो जाते हैं, दस ही आप अपने description में hashtag यूज कीजिए, तो और इसमें आप जो tag होते हैं, tag को ही hashtag बना के यहाँ पर डाल सकते हैं, है ना जैसे कि मैं यहाँ पर और डाल in 2021, है ना इस तरीके से आप hashtag दस यूज कर सकते हैं, यह आपके 3 जो most होंगे उपर के, वो आपके title के उपर so होंगे, तो hashtag लगाने से बहुत सारे फायदे होते हैं, आप भी description में ही यूज करें, आप इसके बाद आपको कर देना है save, अब मैं आपको दिखा देता हूँ, पिले करके hashtag कैसे नजर आता है, तो आप देख सकते हैं, आपर title के उपर so हो रहा है, घंसे आप technical 4, आउट्रो और professional आउट्रो, तो 3 hashtag जो है आपके title के उपर so होंगे, तो इस तरीके से आप भी अपने वीडियो में hashtag का यूज करें, इससे वीडियो भी बहुत जल्दी बाइरल होता है, और YouTube आपकी वीडियो का इपरेशन जादा से जादा लोगों तक भीहजता है, तो बहुत सारे फायदे होते हैं, आप भी इसी तरीके से यूज करें, आसा करते हैं कि आपको जानकारी थोड़ी सी अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी ही लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल परना हो तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लेना, मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक लिए जैहन, बंदे मातरम